उम्र बढ़ाने वाला पेड़ अकबर बीरबल की कहानी। अकबर बीरबल की कहानी है। एक बार तुर्किस्तान के शाह शहंशाह ने बादशाह अकबर की बुद्धि की परीक्षा लेने के मंसूबे से एक पैगाम भेजा। पैगाम कुछ इस तरह था। अकबर शाह, सुना है भारत में एक ऐसा पेड़ है जिसके पत्ते को खाने से उम्र बढ़ती है। हमारी गुजारिश है कि हमें उस पेड़ के कुछ पत्ते जरूर भिजवाइए। यह पैगाम लेकर तुर्किस्तान के शहंशाह के दूत और कुछ सिपाही अकबर के पास पहुँचे थे। पैगाम पढ़कर अकबर सोच में पड़ गए। फिर उन्होंने बीरबल को बुलाने की सलाह दी। अंत में बीरबल के मानक सलाहकार अकबर ने तुर्किस्तान से आए दूतों को सिपाहियों सहित एक मंत्रियों में कब्जा कर लिया। वहां उनका खाने पीने का यथोचित प्रबंधन किया गया। किले में बंद दूत और सिपहसालार थे, उनके समझ के बाहर था कि उनका अंतिम दोष क्या है। कुछ दिन व्यतीत होने के बाद बीरबल को साथ लेकर अकबर उनसे मिलने पहुंचे। वे दूतों और सिपाहियों को देखते हुए आशा करते हैं कि शायद अब उन्हें मुक्त कर दिया जाएगा। ऐसा कुछ नहीं हुआ। अकबर उनसे बोले, तुम्हारे शहंशाह ने हमसे जिस बात की गुजारिश की है मैं तभी दे पाऊंगा जब इस किले की एक एक दो पलियां गिरेंगी। तब तक तुम लोग यहाँ रिकॉर्ड रहोगे, यानी जेल में रहोगे। अकबर की बात अकबर की बात दूत और सिपाहियों की बात सुनकर वहां से मुक्त होने की उम्मीद खो रहे थे। कुछ दिन के साथ दूत और साथी की चिंता बढ़ने लगी। उन्हें अपना परिवार और अपने देश का सुखमय जीवन याद आने लगे।
किले से भटक कर कोई रास्ता न देखे वे दिन भर ईश्वर की प्रार्थना में लीन रहे। वे ईश्वर से कहते हैं, ईश्वर हमें इस रिकॉर्ड से मुक्त करें। कब तक हम इस तरह यहाँ बंद रहेंगे? हम अपने देश, अपने परिवार के पास जा चुके हैं। तू सर्वे सर्वा है, कुछ चमत्कार कर हमें यहाँ से निकाल दो। उनकी इस नित्य प्रार्थना का प्रभाव या प्रकृति उन पर मेहरबान थी। एक दिन उस क्षेत्र में जोर का भूकंप आया। भूकंप से उस किले का एक हिस्सा धराशायी हो गया। अकबर को अपनी कुछ बात याद थी। किले के धराशायी होने की सूचना मिलने पर अकबर ने दूत और सिपाहियों को मुक्त करवाकर अपने दरबार में हाजिर किया। अकबर ने उन्हें संदेश देते हुए कहा, तुम्हें तुर्किस्तान के शहंशाह का वह पैगाम याद होगा जिसे लेकर तुम लोग हमारे पास आए थे। अब तो शायद मुखिया उस पैगाम का जवाब दे गया हो, यदि नहीं तो बीरबल उसका व्याख्यात्मक वर्णन करेगा। अकबर के इतना कहने के बाद बीरबल अपने स्थान से उठ खड़ा हुआ और कहने लगा, बादशाह अकबर ने एक दूत होते हुए भी आप लोगों को रिकॉर्ड कर लिया, यानी कैद कर लिया था। कहीं न कहीं ये एक प्रकार का जुल्म था। आप लोगों की संख्या मात्र पचास है और देखिए आपकी आह से इतनी योजन किला धराशायी हो गए, यानी इतना मजबूत किला धराशायी हो गए। अब सोचिए, जिस देश में हजारों लोग जुल्म हो रहे हैं उनकी आह का क्या असर होगा? क्या वहाँ के बादशाह की उम्र निर्दिष्ट है? नहीं। इन आहों के प्रभाव से उनकी उम्र तो घटती कल्पनाएं और वे देश के पतन के पदों पर छा जाएंगे। इसलिए आपके शहंशाह से कहना कि प्रजा की भलाई और दाखिल होने के लिए कार्य करना, उनका बचाव करना, उन पर अत्याचार न करना ही वृद्ध वृक्ष है, अन्य बातें मिथ्या हैं।
तुर्किस्तान के शहंशाह के दूत और सिपाहियों ने जब तुर्किस्तान पहुँचे तो ये बात अपने शहंशाह को बताई तो उनकी आंखें खुल गई। वे अकबर के कायल हो गए। इस तरह बीरबल की अक्लमंदी से तुर्किस्तान के शहंशाह के द्वार द्वारा ली गई बुद्धि की परीक्षा में सफल हो गए। दोस्तों, आशा है कि आपको ये सर्वश्रेष्ठ अकबर बीरबल की कहानी पसंद आएगी। आप इसे लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों को शेयर भी कर सकते हैं। ऐसे ही मज़ेदार अकबर बीरबल की कहानी पढ़ने के लिए हमें ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।